नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Sandeep master online classes पे। आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो है आपका पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का सेकंड lesson, संघीय कार्यपालिका, भारत का प्रधानमंत्री, the prime minister of India. इससे पहले वाली वीडियो में हमने राष्ट्रपति के बारे में पढ़ा था और आज हम पढ़ने वाले हैं भारत का प्रधानमंत्री, the prime minister of India. तो जो भारत का प्रधानमंत्री है, सैद्धांतिक रूप से समस्त कार्यपालिका की शक्ति राष्ट्रपति में निहित होती है, जबकि वास्तव में कार्यपालिका की वास्तविक सत्ता प्रधानमंत्री सहित मंत्री परिषद में निहित होती है। तो यहाँ पे क्या बात बोली गई है, यहाँ पे बोला गया है सैद्धांतिक रूप से अगर समस्त कार्यपालिका की जो शक्तियाँ हैं वो किसमें निहित होती हैं, वो राष्ट्रपति में निहित होती हैं। और राष्ट्रपति वैसे बहुत कम शक्तियों का प्रयोग करते हैं, तो इसको नामात्र का अध्यक्ष या नामात्र का कार्यपालक बोला गया है। और जबकि वास्तव वास्तव में कार्यपालिका की वास्तविक सत्ता प्रधानमंत्री सहित मंत्रिपरिषद में निहित होती है। तो यहाँ पे जो मंत्रिपरिषद है और जो आपका प्रधानमंत्री है वो वास्तविक कार्यपालक होता है। और संविधान के अनुच्छेद चौहत्तर में सेवेंटी फोर के अनुसार राष्ट्रपति को उसकी शक्तियों के प्रयोग करने में सहयोग व परामर्श देने के लिए एक मंत्रिपरिषद होगी, ऐसा बोला गया है सेवेंटी फोर में। और यहाँ पे क्या होगा, जिसका प्रधान प्रधान मंत्री होगा, यानी कि जो मंत्रिपरिषद का गठन होगा चौहत्तर में ऐसा बोला गया है, राष्ट्रपति और उसकी शक्तियों के प्रयोग करने में जो सहयोग करेगी, परामर्श देगी, तो उसका जो प्रधान होगा वो कौन होगा, वो प्रधानमंत्री होगा। तो नेक्स्ट है आपका, तो चौवालीसवें जो संशोधन अधिनियम द्वारा यह व्यवस्था की गई है कि मंत्रिपरिषद द्वारा दी गई सलाह को राष्ट्रपति पुनर्विचार रिकंसिडर के लिए वापस भेज सकता है, परंतु ऐसे पुनर्विचार के बाद भी दी गई सलाह को राष्ट्रपति मानने के लिए बाध्य नहीं है। तो आइए स्टार्ट करते हैं भारत का प्रधानमंत्री, the prime minister of India. भारतीय राज्य व्यवस्था में जो भारतीय राज्य व्यवस्था है उसमें सर्वाधिक अगर महत्वपूर्ण पद देखा जाए, महत्वपूर्ण जो पद है वो प्रधानमंत्री का होता है, क्योंकि वास्तविक कार्यपालक होता है। औपचारिक दृष्टि से तो भारत में राज्य राज्य का प्रधान राष्ट्रपति होता है, किंतु जो वास्तविक शक्ति है वो प्रधानमंत्री के पास होती है, उसके हाथ में होती है, क्योंकि वह सरकार का प्रधान होता है। तकनीकी शब्दावली में कहा जाए तो राष्ट्रपति भारत का वैधानिक प्रमुख है, जबकि प्रधानमंत्री वास्तविक प्रमुख होता है। तो आगे नेक्स्ट है आपका प्रधानमंत्री की जो नियुक्ति है, नियुक्ति appointment of the prime minister, तो वो कौन करेगा, वो राष्ट्रपति करेगा। अनुच्छेद पचहत्तर सेवेंटी फाइव के भाग एक में बताया गया है कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की सलाह पे करेगा। तो पचहत्तर जो आपका अनुच्छेद है भाग एक में बताया गया है प्रधानमंत्री की जो नियुक्ति है वो राष्ट्रपति करेगा और अन्य जो मंत्री हैं उनकी जो नियुक्ति है राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की सलाह पे करेगा। संविधान के अनुसार राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की नियुक्ति करेगा, अनुच्छेद पचहत्तर में ऐसा बोला गया है, जो लोकसभा में बहुमत प्राप्त दल का नेता चुना गया है। राष्ट्रपति ऐसे नहीं है कि भी किसी भी व्यक्ति को उठा के प्रधानमंत्री नियुक्त कर देगा।
राष्ट्रपति उसी व्यक्ति को प्रधानमंत्री के पद पर नियुक्त करेगा जिसे बहुमत दल का बहुमत प्राप्त हो। लोकसभा में बहुमत दल का जो नेता है उसी को प्रधानमंत्री बनाएगा। तो परामर्श परंपरा अनुसार जो आपका लोकसभा है, लोकसभा की स्थिति में राष्ट्रपति सबसे बड़े दल या गठबंधन के नेता को प्रधानमंत्री नियुक्त करता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे हम देखें, वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे में बारहवीं जो लोकसभा थी उसमें अटल बिहारी वाजपेयी को प्रधानमंत्री पद पे नियुक्त किया गया था। तो नेक्स्ट है आपका प्रधानमंत्री की जो नियुक्ति है राष्ट्रपति करेगा। इस कथन का अर्थ यह नहीं है कि राष्ट्रपति अपनी इच्छा से किसी भी व्यक्ति को प्रधानमंत्री बना सकता है। यह शक्ति विवेकाधीन अवश्य है, किंतु यह संवैधानिक मर्यादाओं से बंधी है। यानी कि संवैधानिक मर्यादा यानी कॉन्स्टिट्यूशनल के अकॉर्डिंग जो रूल रेगुलेशन है उसी के अकॉर्डिंग जो बहुमत दल का नेता है राष्ट्रपति उसी व्यक्ति को क्या करेगा, प्रधानमंत्री के पद पे नियुक्त करेगा। नेक्स्ट है आपका उन्नीस सौ तिरासी में केंद्र राज्य, केंद्र को ज़्यादा पावर दी गई है और राज्य को कम दी गई है, तो इस कारण दोनों में तनाव भी रहा है। बट उन्नीस सौ तिरासी में केंद्र राज्य संबंधों पर विचार करने के लिए गठित सहकार्य जो आयोग था उन्नीस सौ अट्ठासी में अपनी रिपोर्ट सौंपी, जिसमें कुछ सुझाव दिए गए थे। आयोग ने यह सिफारिशें की थी कि यदि किसी दल को लोकसभा में स्पष्ट बहुमत प्राप्त न हो तो राष्ट्रपति को विभिन्न विकल्पों को निम्नलिखित रूप क्रम में स्वीकार करना चाहिए। तो पहला क्या था उसमें, जो सहकारिया आयोग उन्नीस सौ अट्ठासी में अपनी रिपोर्ट पेश करता है, जो उसमें सुझाव दिए गए थे, तो सबसे पहले चुनाव पूर्व हुए गठबंधन के नेता को बुलाना चाहिए। यदि उस गठबंधन के सदस्यों की संख्या अन्य किसी भी दल से चुनाव पूर्व गठबंधन के सदस्यों की संख्या से अधिक हो। सेकंड है आपका सबसे बड़े दल के नेता को बुलाया जाना चाहिए जिसमें दावा किया हो कि उसे कुछ अन्य दलों या निर्दलीय सदस्यों का समर्थन प्राप्त हो। उसके बाद चुनाव पश्चात बने गठबंधन के नेता को बुलाया जाना चाहिए जो बहुमत का दावा कर रहा हो। यदि सदन में अविश्वास प्रस्ताव लाया गया हो तथा सरकार गिर गई हो तो अविश्वास प्रस्ताव प्रस्तुत करने वाले विपक्ष के नेता को मौका दिया जाना चाहिए। तो नेक्स्ट है आपका प्रधानमंत्री की श्रेष्ठता अन्य मंत्रियों की तुलना में, जो आपकी superiority of the prime minister in comparison to the other minister क्या रहती है। तो संविधान के अनुच्छेद पचहत्तर भाग वन में कहा गया है कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा और राष्ट्रपति अन्य मंत्रियों की नियुक्ति प्रधानमंत्री की सलाह पर करेगा तथा अनुच्छेद पचहत्तर भाग दो में कहा गया है कि मंत्री राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने पद को धारण करेंगे। तो यहाँ पे पचहत्तर जो अनुच्छेद है आपका पचहत्तरवां भाग वन में, वहाँ पे प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा और राष्ट्रपति अन्य मंत्रियों की नियुक्ति किसकी सलाह पे करेगा, प्रधानमंत्री की सलाह पे करेगा। और अनुच्छेद पचहत्तर के भाग दो में क्या कहा गया है, मंत्री राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने पद पर बने रहेंगे। तो जो इसका कोई निश्चित कार्यकाल नहीं है, अगर सिस्टम सही तरीके से चलता रहता है तो पाँच साल कार्यकाल इसका रहता है, बट ये जो राष्ट्रपति हैं उसके प्रसाद पर्यंत अपने पद पे बने रहते हैं। अनुच्छेद पचहत्तर भाग एक में जो उपबंध के अनुसार यह ध्यान रखना जरूरी है कि इस संबंध में राष्ट्रपति के पास कोई विवेकाधिकार नहीं है। प्रधानमंत्री जिन भी व्यक्तियों की सूची राष्ट्रपति को सौंपता है, राष्ट्रपति को उन्हीं को मंत्री के रूप में नियुक्त करना होता है। तो इस दृष्टि से भारत का प्रधानमंत्री शेष मंत्रियों से काफ़ी ताकतवर हो जाता है। जो आपका भारत का प्रधानमंत्री है वो वास्तविक कार्यपालक है, तो शेष मंत्रियों से काफ़ी ताकतवर हो जाता है। अनुच्छेद पचहत्तर भाग दो में वर्णित उप उपबंध मंत्री राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने पद धारण करेंगे और इसके संबंध में ध्यान रखना जरूरी है कि इसमें राष्ट्रपति के प्रसाद का वास्तविक अर्थ प्रधानमंत्री के प्रसाद से है, क्योंकि राष्ट्रपति को प्रधानमंत्री की सलाह पर ही कार्य करना होता है। प्रधानमंत्री अपनी इच्छा से किसी भी संसद के सदस्य को मंत्री बना सकता है। मंत्रिपरिषद में उसका स्तर जैसे कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री तय कर सकता है, उसे विशेष कार्य या विभाग आवंटित कर सकता है, उसके कार्य निष्पादन की जाँच कर सकता है और ज़रूरत पड़ने पर उसे निर्देश भी दे सकता है। नेक्स्ट है आपका प्रधानमंत्री विभिन्न जो मंत्रालय हैं, विभिन्न मंत्रालयों में समन्वय स्थापित करने के लिए जिम्मेदार हैं। मंत्री का संबंध सिर्फ अपने विभाग या मंत्रालय से होता है, जबकि प्रधानमंत्री का सभी मंत्रालयों और विभागों से होता है। नेक्स्ट है आपका मंत्रिमंडल और मंत्रिपरिषद की सभी बैठकों की अध्यक्षता प्रधानमंत्री ही करता है। प्रधानमंत्री ही मंत्रिपरिषद राष्ट्रपति को जोड़ने वाली कड़ी होता है। अनुच्छेद अठहत्तर के अनुसार प्रधानमंत्री का यह कर्तव्य होता है कि मंत्रिपरिषद के सभी निर्णयों से राष्ट्रपति को सूचित करें और यदि राष्ट्रपति कोई जानकारी मांगते हैं तो उन्हें वो दें। यदि प्रधानमंत्री किसी मंत्री के कार्य निष्पादन या आचरण से संतुष्ट नहीं है तो उसे यह उससे त्यागपत्र की मांग भी कर सकता है और त्यागपत्र न मिलने की स्थिति में राष्ट्रपति को सलाह देकर उसे पद से हटवा भी सकता है। तो ये अपने प्रधानमंत्री के पास ये सभी शक्तियाँ होती हैं। तो नेक्स्ट है आपका किसी मंत्री किसी मंत्री की मृत्यु पर सरकार की स्थिति में कोई फर्क नहीं आता। प्रधानमंत्री किसी अन्य व्यक्ति को वह मंत्रालय सौंप सकता है, किंतु यदि प्रधानमंत्री की मृत्यु हो जाती है तो मंत्री परिषद अर्थात सरकार अपने आप विघटित हो जाती है। प्रधानमंत्री के बिना सरकार एक दिन भी नहीं चल सकती। तो भारतीय संविधान के अनुसार जो आपका प्रधानमंत्री है, भारत का प्रधानमंत्री है, केंद्र सरकार के मंत्री परिषद का प्रमुख और राष्ट्रपति का सलाहकार होता है। और कार्यपालिका का, भारत की जो कार्यपालिका है उसका प्रमुख भी कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है। संसद के प्रति जवाबदेही भी प्रधानमंत्री की होती है भारत सरकार के कार्यों को लेकर। पीएम है जो आपका प्रधानमंत्री है, आमतौर पर लोकसभा में बहुमतधारी राजनीतिक दल का नेता होता है और उसकी जो नियुक्ति है राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। इस पद पर किसी प्रकार की कोई समय सीमा निर्धारित नहीं की गई है, तब तक वो अपने पद पर रह सकता है जब तक लोकसभा में उसको बहुमत प्राप्त है, या फिर लोकसभा में बहुमत उसके पक्ष में होता है तब तक वो अपने पद पे रह सकता है। तो जो योग्यताएँ हैं प्रधानमंत्री की योग्यताएँ, तो योग्यताओं के बारे में अगर देखा जाए तो संविधान में प्रधानमंत्री पद की योग्यताओं का वर्णन नहीं किया गया है, क्योंकि प्रधानमंत्री के लिए संसद का सदस्य होना अनिवार्य है।
इसलिए उसे उसने उन सभी योग्यताओं का होना आवश्यक है। उसमें सभी योग्यताओं का आवश्यक है जो संसद के सदस्य में होती हैं। इसके अतिरिक्त उसे सदन में बहुमत प्राप्त दल का नेता भी होना चाहिए। तो यहाँ पे क्या है, प्रधानमंत्री का जो दायित्व है, नेक्स्ट पढ़ते हैं आपका responsibility of the prime minister है। संविधान में कई स्थानों पर प्रधानमंत्री के दायित्वों की प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष चर्चा की गई है। समझने की सुविधा के लिए इन दायित्वों को आ, कुछ वर्गों में बांटकर देखा जा सकता है। प्रधानमंत्री का जो दायित्व है, राष्ट्रपति के संबंध में दायित्व होता है, मंत्रिपरिषद के संबंध में भी दायित्व होता है, संसद के संबंध में भी दायित्व होता है और प्रधानमंत्री के अन्य दायित्व भी होते हैं। तो नेक्स्ट है आपका राष्ट्रपति के संबंध में जो दायित्व है, responsibility in regard to the president. तो यहाँ पे क्या दायित्व बनता है प्रधानमंत्री का? अनुच्छेद अठहत्तर में 78 में प्रधानमंत्री के कुछ कर्तव्यों की चर्चा की गई है, जिनका संबंध मुख्यतः प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति के बीच समन्वय नियंत्रण बनाए रखने से है। इस अनुच्छेद में तीन खंड, जिनमें निम्न तीन दायित्वों का वर्णन किया गया है। पहला है आपका प्रधानमंत्री का यह कर्तव्य है कि वह केंद्र सरकार केंद्र सरकार के प्रशासन से संबंधित सभी निर्णय तथा प्रस्तावित कानूनों की जानकारी राष्ट्रपति को प्रेषित करें। अनुच्छेद अठहत्तर के क भाग में ये बातें लिखी गई हैं और जो अनुच्छेद अठहत्तर का ख भाग है उसमें लिखा गया है, यदि राष्ट्रपति द्वारा केंद्र सरकार के प्रशासन या किसी प्रस्तावित कानून से संबंधित जानकारी मांगी जाती है तो प्रधानमंत्री का कर्तव्य होगा कि ऐसी जानकारी उपलब्ध कराएँ। राष्ट्रपति को एक विशेषाधिकार दिया गया है। इसके अनुसार यदि किसी मंत्री ने किसी विषय पर कोई निर्णय कर दिया है किंतु मंत्रिपरिषद ने उस पर विचार नहीं किया तो राष्ट्रपति की अपेक्षा करने पर प्रधानमंत्री का कर्तव्य होगा कि वह उक्त निर्णय को मंत्रिपरिषद के समक्ष विचार के लिए रखे और ऐसा अनुच्छेद आपका जो 78 है उसके गय भाग में बोला गया है। तो इन तीन प्रावधानों का मूल उद्देश्य कार्यपालिका के विभिन्न स्तरों, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मंत्रिपरिषद के बीच समन्वय स्थापित करना है, जो कि उचित है। वह राष्ट्रपति को विभिन्न अधिकारियों जैसे भारत का महान्यायवादी, भारत के नियंत्रक व महालेखा परीक्षक, संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष व उसके सदस्यों, चुनाव आयुक्तों, वित्त आयोग का अध्यक्ष व उसके सदस्यों एवं अन्य की नियुक्ति के संबंध में परामर्श देता है। तो इन सभी के संबंध में, नियुक्ति के संबंध में वो परामर्श देता है। तो आगे जब हम पढ़ेंगे महालेखा परीक्षक के बारे में हम पढ़ेंगे, महान्यायवादी और भारत का जो नियंत्रक व महालेखा परीक्षक है उसके बारे में हम विस्तार से आगे डिस्कस करेंगे। तो अभी तक इतना ही है। आगे चलते हैं मंत्रिपरिषद के संबंध में जो दायित्व बनता है, responsibility in regard to the parliament. तो प्रधानमंत्री संसद के प्राय निचले सदन अर्थात लोकसभा का नेता होता है। संसद के संबंध में वह निम्नलिखित कार्य करता है। तो यहाँ पे बताया गया है, आगे है आपका, वह राष्ट्रपति को संसद के विभिन्न सत्र आहूत करने तथा सत्रावसान करने की सलाह देता है। वह लोकसभा का विघटन करने की संबंधित निर्णय भी कर सकते हैं। सामान्य परिस्थितियों में राष्ट्रपति को उसकी यह सलाह माननी भी होगी। वह स्वयं या किसी मंत्री को संसदीय कार्य का प्रभार देकर सुनिश्चित करता है कि लोकसभा व राज्यसभा के प्रशासनिक कार्यों में कोई समस्या उत्पन्न तो नहीं है। वह संसद के समक्ष सरकार की नीतियाँ प्रस्तावित भी करता है।
नेक्स्ट है आपका अन्य शक्तियाँ व कार्य, some other functions and powers. तो उपरोक्त भूमिकाओं के अतिरिक्त प्रधानमंत्री की अन्य विभिन्न भूमिकाएँ भी हैं। वह नीति आयोग पूर्व में योजना आयोग का अध्यक्ष होता है और वह राष्ट्रीय विकास परिषद तथा राष्ट्रीय एकता परिषद का भी अध्यक्ष होता है। वह अंतर्राज्यीय परिषद और राष्ट्रीय जल संसाधन परिषद का भी अध्यक्ष होता है। वह राष्ट्र की विदेश नीति को मूर्त रूप देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। वह केंद्र सरकार का मुख्य प्रवक्ता होता है। वह आपातकाल के दौरान राजनीतिक स्तर पर आपदा प्रबंधन का प्रमुख होता है। तो नेक्स्ट है आपका देश का नेता होने के नाते वह विभिन्न राज्यों के विभिन्न वर्गों के लोगों से मिलता है और उनकी समस्याओं के संबंध में ज्ञापन प्राप्त करता है। वह सत्ताधारी दल का नेता होता है और वह सेनाओं का राजनीतिक प्रमुख होता है। वह केंद्र सरकार का प्रमुख प्रतिनिधि होने के नाते जनता और मीडिया के समक्ष सरकार के कार्यकलाप तथा नीतियों से संबंधित पक्ष रखता है तथा उन नीति के जो प्रश्न उठाए जाने के स्थिति में सरकार की ओर से उत्तर देता है। केंद्रीय कार्यपालिका का प्रमुख होने के नाते विभिन्न राज्यों की सरकारों के साथ समन्वय बनाए रखने में भी उनकी बड़ी भूमिका होती है। देश के विदेश नीति के निर्माण तथा उसे लागू करने में मुख्य भूमिका प्रधानमंत्री की होती है। और यहाँ पे क्या है, इस कार्य में विदेश मंत्री उसकी सहायता करता है, किंतु बड़े नीतिगत निर्णयों पर प्रधानमंत्री को ही प्रमुख भूमिका निभानी होती है। तो यहाँ पे अगर आपसे क्या पूछता है, यहाँ से अगर आपको पूछता है प्रधानमंत्री को शपथ कौन दिलाता है, तो शपथ दिलाता है आपका राष्ट्रपति। कौन दिलाता है? राष्ट्रपति शपथ दिलाता है। और कार्यकाल राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत इसका प्रधानमंत्री का रहता है और पाँच साल इसका कार्यकाल हो सकता है अगर इसको बहुमत प्राप्त रहता है लोकसभा में। तो आगे है आपका, वैसे कार्यकाल इसका निश्चित नहीं है, त्यागपत्र भी राष्ट्रपति को देगा। और जो इसके वेतन व भत्ते होते हैं वो क्या है आपके जैसे संसद द्वारा निर्धारित होता है और इसको जो भत्ते हैं वो अधिक मिलते हैं। वास्तव में जो प्रधानमंत्री है, प्रधानमंत्री के लिए अलग से वेतन की व्यवस्था नहीं की गई है। जो सभी सांसदों का वेतन होता है उसी प्रकार से पीएम को भी प्राप्त होता है, बट इसके जो भत्ता है वो अधिक होता है। तो शक्तियाँ क्या है, मंत्रिपरिषद की बैठकों की अध्यक्षता करता है, मंत्रियों के विभागों विभागों प्रदान करता है, विकास के कार्य करता है और राष्ट्रपति के संबंध में सलाह, नियुक्ति संबंधी योजना के बारे में अवगत सूचनाएँ सभी इसके अधिकार हैं। संसद के प्रति, लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। विघटन वगैरह, सरकार का प्रतिनिधित्व, जनता को जवाब देना, ये सभी किसके कार्य होते हैं, प्रधानमंत्री के होते हैं। तो सामान्यतः प्रधानमंत्री का कार्यकाल पाँच वर्ष होता है, परंतु उसका कार्यकाल, उसका जो कार्यकाल है लोकसभा के बहुमत के समर्थन पर निर्भर करता है। और यहाँ पे लोकसभा में बहुमत खो देने तथा आपका जो अविश्वास प्रस्ताव है वो पास हो जाने पर प्रधानमंत्री को त्यागपत्र देना पड़ता है। प्रधानमंत्री का त्यागपत्र संपूर्ण मंत्रिमंडल का त्यागपत्र समझा जाता है। चौधरी चरण सिंह, एच डी देवेगौड़ा, इंद्र कुमार गुजराल व अटल बिहारी वाजपेयी को अविश्वास प्रस्ताव के कारण त्यागपत्र देना पड़ा था।
तो यहाँ पे ये प्रधानमंत्री के बारे में थी और यहाँ पे आपने उसके कार्यकाल, शब्द के बारे में और उसके नियुक्ति के बारे में कार्यों के बारे में पढ़ा और उसकी जो स्थिति है अगर भारत के प्रधानमंत्री की स्थिति आपसे पूछता है तो वो तारों के बीच में चाँद की तरह है तो बहुत ही महत्वपूर्ण का पद है और वास्तविक कार्यपालक इसको आ, माना जाता है और संपूर्ण शक्तियों का प्रयोग राष्ट्रपति की प्रधानमंत्री करता है। तो यहाँ पे अभी तक के जो प्रधानमंत्री प्राइम मिनिस्टर बने हैं तो उनकी डिटेल दे रखी है, तो इसको आप देख सकते हो। पहले जो आपके प्रधानमंत्री श्री जवाहरलाल नेहरू थे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस दल से संबंध रखते थे, इनका कार्यकाल दे रखा है और जो कुल अवधि इनकी रही थी तो ये दे रखी है। तो यहाँ पे दे रखा है सेकंड आपका श्री गुलजारी लाल नंदा, श्री लाल बहादुर शास्त्री, तो यहाँ पे ये दे रखी है आपकी जो प्राइम मिनिस्टर की लिस्ट है, इसको देख सकते हो। तो अभी वर्तमान में आपके जो प्रधानमंत्री हैं वो प्रधानमंत्री कौन है? वो है श्री नरेंद्र राव श्री नरेंद्र मोदी है, राव नरेंद्र दामोदर दास मोदी भारतीय जनता पार्टी से संबंध रखते हैं। तो आगे है आपका कुछ ऑप्शनल जो क्वेश्चन है प्रधानमंत्री के विषय में पूछे जा सकते हैं। तो पहला है आपका प्रधानमंत्री, जो प्रधानमंत्री है उसकी नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति अनुच्छेद क्षेत्र के अनुसार करता है। योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, संघीय मंत्रिमंडल की बैठक का सभापति कौन होता है? तो प्रधानमंत्री होता है। प्रधानमंत्री का कार्यकाल कितना होता है? पाँच वर्ष। अगर ऑप्शन में पाँच वर्ष दे रखा है और भारत के राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत आपको नहीं मिलता तो आपने पाँच वर्ष पे टिक करना है। अगर पाँच वर्ष के साथ राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत या जब तक लोकसभा में बहुमत उसको है तब तक दे रखा है तो उसको टिक करना पड़ेगा आपको, पाँच साल आप टिक नहीं कर सकते क्योंकि निश्चित नहीं है। और प्रधानमंत्री पद से त्याग पत्र देने वाले पहले प्रधानमंत्री कौन थे? मोरारजी देसाई थे। कौन से प्रधानमंत्री सबसे अधिक समय तक प्रधानमंत्री रहे हैं? जवाहरलाल नेहरू रहे हैं। प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु 25 वर्ष होनी चाहिए। और संसदीय शासन प्रणाली सर्वप्रथम किस देश में लागू हुई थी? तो ये हुई थी ब्रिटेन में। भारतीय संविधान के अनुसार तथ्यात्मक संप्रभुता किसमें निहित होती है? प्रधानमंत्री में निहित होती है। भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? जवाहरलाल नेहरू थे। नेक्स्ट है आपका, अभी तक कितने प्रधानमंत्रियों की मृत्यु अपने पद पर रहते हुए हुई है? तो तीन प्रधानमंत्रियों की मृत्यु अपने पद पर रहते हुए हुई है। प्रधानमंत्री को पद व गोपनीयता की शपथ कौन दिलाता है? राष्ट्रपति। किस प्रधानमंत्री ने एक बार अपने पद से हटने के बाद दोबारा पद संभाला था? इंदिरा गांधी। जवाहरलाल नेहरू के बाद भारत के प्रधानमंत्री कौन बने हैं? गुलजारी लाल नंदा। संसदीय शासन प्रणाली में वास्तविक कार्यपालिका की शक्ति किसके पास होती है? प्रधानमंत्री के पास होती है। सबसे कम आयु में प्रधानमंत्री कौन बने? राजीव गांधी। लोकसभा में बहुमत दल का नेता कौन होता है? प्रधानमंत्री। किसी प्रधानमंत्री की नियुक्ति के समय वे किसी भी सदन का सदस्य नहीं थे तो ये एच डी देवेगौड़ा नहीं थे। कौन से प्रधानमंत्री एक भी संस, दिन संसद में नहीं गए? तो चौधरी चरण सिंह नहीं गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, यथार्थ कार्यपालिका की समस्त सत्ता किसमें निहित होती है? तो ये होती है मंत्रिपरिषद में। कार्यपालिका की समस्त जो सत्ता है वो मंत्रिपरिषद में निहित होती है। संघीय मंत्रिपरिषद के मंत्री किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं? लोकसभा के। भारत में किसी भी सदन का सदस्य बन बने बिना कोई व्यक्ति मंत्री पद पर कितने दिनों तक रह सकता है? छह माह तक रह सकता है। संविधान के किस अनुच्छेद में मंत्रिपरिषद की नियुक्ति व पदच्युति का प्रावधान है, उसको हटाने का प्रावधान है अनुच्छेद पचहत्तर में। स्वतंत्र भारत के प्रथम कानून मंत्री डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। मंत्रिपरिषद के सदस्यों की गोपनीयता की शपथ कौन दिलाता है? राष्ट्रपति। भारत के मंत्रिपरिषद में अधिकतम सदस्य कहाँ से लिए गए हैं? लोकसभा से। स्वतंत्र भारत के प्रथम प्रतिरक्षा मंत्री कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल। स्वतंत्र भारत के प्रथम वित्त मंत्री डॉक्टर जॉन मथाई। और क्या राज्य सभा का सदस्य मंत्रिपरिषद का सदस्य बन सकता है? तो इसका आंसर होगा हाँ। तो वो क्या बन सकता है? राज्यसभा का सदस्य बन सकता है। क्या राज्यसभा का सदस्य मंत्रिपरिषद का सदस्य बन सकता है? तो हाँ। उम्मीद करते हैं आपको अच्छे से चीज़ें समझ में आई होगी। और आपका अगर कोई भी पॉइंट रहता है तो आप कमेंट बॉक्स में अपना मतलब कमेंट छोड़ सकते हो। अगर कोई भी डाउट अगर आपका है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। तो यहाँ पे आपने प्रधानमंत्री के बारे में पढ़ा, उसकी स्थिति के बारे में पढ़ा, नियुक्ति के बारे में पढ़ा और योग्यताएँ जो पदावधि हैं और जो उसके कार्य व शक्ति हैं और जो उनकी लिस्ट हैं और जो वर्तमान प्रधानमंत्री हैं तो उनके बारे में आपने पढ़ा। शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिए। अगर वीडियो पसंद आए तो अपने साथियों के साथ भी इसको शेयर कीजिए ताकि वो भी इस वीडियो का फ़ायदा उठा सकें। तो okay, thank you class, good luck.